सामने फिर से हाजिर हूँ लेकर क्लासिफिकेशन ऑफ Kingdom Monera के बारे में। इस भाग में हम लोग जनरली देखेंगे कि किस तरीके से Kingdom Monera को क्या किया गया है, क्लासीफाई किया गया है, आपको बांटा गया है दो भाग में। तो Kingdom Monera जो है एक किंगडम है। किंगडम को अगर देखा जाए, जैसे आप जानते होंगे कि टैक्सस के वगैरह में टैक्सोनॉमी में आप पढ़ते होंगे, किंगडम आपको होता है फाइलम या division, class, order, family, genus, species. इस तरीके से एआरकल क्या होते हैं, टैक्सॉन होते हैं। किंगडम के नीचे आपको होते हैं ये फाइलम के नीचे, फाइलम या डिवीजन के नीचे क्लास, क्लास के नीचे ऑर्डर, ऑर्डर के नीचे फैमिली, फैमिली के नीचे जीनस, जीनस के नीचे स्पीसीज वगैरह होते हैं। तो ये जनरली जो है सेवन जो है ऑब्लिगेट टैक्सा है। टैक्सा भी दो तरीके के होते हैं, जो नियमित रूप से यूज किए जाते हैं और जो बीच-बीच में यूज किए जाते हैं, और जो हाई पिचेबल के रूप में होते हैं वही यूज किए जाते हैं, तो उसे इंटरमीडिएट टैक्सा कहते हैं। ओके, तो जैसे किंगडम के ऊपर या किंगडम के नीचे, तो ये इंटरमीडिएट हो गए, और ये जो सेवन है ये ऑब्लिगेट टैक्सा है। जैसे किंगडम के ऊपर क्या है, सुपर किंगडम, या किंगडम के नीचे सब है, तो सुपर किंगडम या सब किंगडम ये आपको जनरली क्या होगा, इनके जो ये भाग होंगे आपको इंटरमीडिएट कहलाएगा, टैक्सा कहलाएगा। ओके, तो इंटरमीडिएट एक है, एक टैक्सा के बारे में है तो टैक्सॉन कहेंगे, इंटरमीडिएट टैक्सॉन कहेंगे। ओके, तो आपको यहाँ पर देखिए ये किंगडम है, आपको मोनेरा की मैं बात कर रहा हूँ, तो मोनेरा को बांटा गया है दो आपको कितने भाग में, दो आपको सब किंगडम में, दो सब किंगडम में। एक जो है सब किंगडम आपका होगा, that is sub kingdom first archaebacteria, second आपको sub kingdom two eubacteria. Archae means देखिए यहाँ पर हम लोग बढ़ते हैं आगे आर्की की तरफ, तो आर्की मीन्स क्या होता है, archae, archae means first, bact means rod होता है। ओके, यू मीन्स क्या होता है, ट्रू होता है, बैक्ट मीन्स क्या होता है, रॉड होता है। तो वैसे बैक्टीरिया जो सबसे पहले आया उसे आर्की बैक्टीरिया कहेंगे। आर्की बैक्टीरिया में तीन शामिल है, मिथेनोजेंस पढ़ेंगे, हेलोफिल्स, थर्मोएसिडोफिलस। ओके, जनरली मैंने इसका वीडियो पहले ही बना दिया है, आप हमारे चैनल्स पे जाएं और आर्की बैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया, माइकोप्लाज्मा पढ़ सकते हैं। ओके, तो मिथेनोजेंस आपको और हेलोफिल्स और थर्मोएसिडोफिलस, इसमें है you bacteria में आपको सब किंगडम टू में cyanobacteria, mycoplasma, actinomycetes, rickettsia, chlamydia. Okay, तो जनरली सभी के बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो आपको बढ़ते हैं Kingdom मोनेरा का सब किंगडम फर्स्ट की ओर। आर्किबैक्टीरिया में मिथेनोजेंस हैं, ये जनरली कहाँ पर पाए जाते हैं। सबसे पहले बात ये देखिए कि आर्किबैक्टीरिया you bacteria में क्यों बांटा गया, क्योंकि आर्किबैक्टीरिया का जो सेल वॉल था सीडोपेप्टिडोग्लाइकन का बना होता है, लेकिन इसका पेप्टिडोग्लाइकन का बना होता है। साथ ही साथ इसमें जो सिक्सटीन एस जो आर एन ए होते हैं आपको, जो आपको थर्टी एस में वो जीन्स जो होते हैं आपको जनरली प्रोकैरियोटिक के जैसा नहीं होता, यूकैरियोटिक के जैसा होता है। लेकिन इसमें एक्चुअली जो है सिक्सटीन एस आपको R N A, actually thirty S आपको जो सेवेंटी एस का जो पार्ट है आपको, वो आपको एकदम सामान्य होते हैं, आपको प्रोकैरियोट के जैसे होते हैं। ओके, इसीलिए बांटा गया। तो जनरली अगर मेम्ब्रेन देखें तो इसमें सिर्फ जो मेम्ब्रेन है सिर्फ आपको ब्रांच होते हैं और किससे बने होते हैं, लिपिड से बने होते हैं, लेकिन इसमें फॉस्फोलिपिड से बने होते हैं। ओके, तो अब आइए मिथेनोजेंस की देखते हैं। मिथेनोजेंस क्या है। मिथेनोजेंस आपको रूमिनेंट्स के शरीर में पाए जाते हैं। ये आपको मीथेन बनाते हैं, आपको फॉर्मिक एसिड, ओके, मीथेन सुना है, formic acid, methane, carbon dioxide की मदद से शरीर में क्या करते हैं, गट में मीथेन बनाते हैं। ये ऑब्लिगेट होते हैं, सिर्फ यही एक है कि ऑब्लिगेट है, बाकी जितने भी हैं दोनों फैकल्टेटिव है। ये ऑब्लिगेट एनारोब है। ओके, तो that is ये ऑब्लिगेट एनारोब है। अगर न्यूट्रिशन देखें जितने भी हैं कीमो ऑटोट्रॉप है। अगर कोई भी अगर फोटो सिंथेटिक करते भी हैं तो उससे जनरली बनने वाला एटीपी का यूज नहीं करते हैं। तो जनरली जितने भी हैं सब कीमो ऑटोट्रॉप है। ओके, तो मिथेनोजेंस कहाँ पर रहते हैं, रूमिनेंट्स में रहते हैं, दलदल वाले भाग में रहते हैं, रूमिनेंट्स के गट में रहते हैं, दलदल में रहते हैं। एग्जाम्पल में मिथेनोकोकस, आपको मिथेनोबैसिलस एग्जाम्पल आते हैं। हेलोफिलस में कौन-कौन आते हैं, ये आपको नमकीन जगहों पे पाए जाते हैं, जैसे sea brines, salted area, sea pans वगैरह, जहाँ पर नमकीन पानी काफ़ी ज़्यादा हो। ये क्या करते हैं, इसके सेल मेम्ब्रेन में आपको बैक्टीरियोरोडोप्सिन पाई जाती है, पर्पल पिगमेंट पाई जाती है। इसके कारण क्या करते हैं, फोटोसिंथेसिस करते हैं, एटीपी डायरेक्ट बनाते हैं। ओके, लेकिन उसका यूज नहीं कर पाते हैं तो बाद में कीमो कीमो सिंथेसिस करना ही पड़ता है। ये आपको फैकल्टेटिव क्या है, एरोब भी है, एनारोब भी है। एरोबिक कंडीशन में क्या करते हैं, ये आपको डायरेक्ट फोटोसिंथेसिस करते हैं। ओके, नेक्स्ट अगर देखें तो साथ ही साथ एरोबिक कंडीशन में एक बात और है कि हेलोफिल्स के बारे में कही जाती है कि ये आपको क्या हम कहना चाह रहे थे भूल गए, बाद में आएगी बात तो मैं बताऊंगा। तो ये हेलोफिल्स नमकीन जगहों पे पाए ही जाते हैं, कीमोसिंथेटिक होते ही हैं, कोई दिक्कत नहीं है। एग्जाम्पल्स में आइए तो आपको हेलोकोकस, हेलोबैसिलस ये सब इसमें है। थर्मोएसिडोफिलस में अगर देखते हैं तो थर्मोएसिडोफिलस में ये हाई टेम्परेचर पर काफ़ी ज़्यादा रहते हैं, ओके। और आपको पीएच वैल्यू लगभग दो रहता है, लगभग टेम्परेचर 78 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहती है। ये आपको कहाँ पर थर्मोफिलिक इवेंट्स में पाए जाते हैं, है ना, जियोथर्मल वेंट्स में, भूतापीय झरोखों के एकदम जैसे जैसे ज़मीन के नीचे चले जाते हैं भूमि के अंदर से वैसे टेम्परेचर पाए जाते हैं ज़्यादा, वहाँ पर पाए जाते हैं। ये फैकल्टेटिव क्या होते हैं, एरोब होते हैं, कीमोट्रॉप भी होते हैं। तो इसमें आपको जो एग्जाम्पल आते हैं थर्मोप्रोटियस, थर्मोप्लाज्मा आते हैं। जितने भी हैं इसमें आर्के बैक्टीरिया सब क्या है, ग्राम निगेटिव है, ये भी ग्राम निगेटिव है, ये भी ग्राम निगेटिव है, ओके। जितने भी हैं आपको आर्के बैक्टीरिया सब क्या है, ग्राम निगेटिव है। You bacteria की तरफ आए तो you bacteria, cyanobacteria ये फोटोसिंथेटिक है, इसे दूसरे नाम से बीजीए भी कहा जाता है क्योंकि ब्लू ग्रीन एल्गी इसका नाम है। मिक्सोफाइसी, साइनोफाइसी भी इसका दूसरा नाम है। ये भी आपको ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया है, आपको साइनोबैक्टीरिया, ओके, क्या है आपको ग्राम निगेटिव। माइकोप्लाज्मा भी ग्राम निगेटिव है, एक्टिनोमाइसेटिव ग्राम पॉजिटिव है, रिकेट्सिया ग्राम निगेटिव है, क्लेमाइडिया ग्राम निगेटिव है। यानी कि कैजुअली अगर देखा जाए Kingdom Monera में तो ओनली आपको यहाँ पर दिखाई जितना भी बोर्ड पे दिखाई पड़ रहा है एक्टिनोमाइसिटीज है। और इसके अलावा और बहुत सारे एग्जाम्पल्स आते हैं जैसे स्टेफाइलोकोकस, आपको स्ट्रेप्टोकोकस, क्लोस्ट्रीडियम वगैरह, है ना, जितने भी टर्म के पीछे बैसिलस लगा रहे तो वो आते हैं, है ना, जैसे लैक्टोबैसिलस, बैसिलस, है ना, जो भी है। तो अब देखिए cyanobacteria, cyanobacteria blue green algae सबसे फर्स्ट ऑर्गेनिज्म है जो तीन बिलियन साल पहले आज से पहले आया, फर्स्ट ऑक्सीजनिक बैक्टीरिया है, ओके। इन्वायरमेंट में कैजुअली इंडिपेंडेंट रहने लगा। इसमें सेल वॉल पाए नहीं जाते हैं माइकोप्लाज्मा में। लोकार्ड और रॉक्स ने क्या किया था, खोज किया था। इसमें सेल मेम्ब्रेन जो होते हैं तीन लेयर के बने होते हैं। आपको ये इन्वायरमेंट के प्रति जो शेप है चेंज करते रहता है, इसलिए कैटल में मवेशियों के प्लूरल फ्लूइड में इसका डिस्कवरी हुआ था, ओके। प्लूरल फ्लूइड में डिस्कवर हुआ था, हमेशा शेप को चेंज करते रहता था, इसलिए इसका जो नाम है मॉलिक्यूटिस पड़ा। प्लीमॉर्फिक के अकॉर्डिंग इसको हम लोग दूसरे रूप से नाम से प्लूरोनिमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म भी कहते हैं।
एक्टिनोमाइसिटीज क्या है, ये फंजाई है जनरली, ये माइसीलियल फंजाई है, ग्राम पॉजिटिव है, ब्रांच्ड है, फिलामेंटस है, थर्मोफिलिक जगह पे ज़्यादा पाए जाते हैं। फ्रेश वाटर में ज़्यादातर फंजाई और बैक्टीरिया की अपेक्षा ज़्यादातर नहीं पाए जाते हैं, ये उनसे कम ही ग्रीव करते हैं। अगर देखा जाए ये कहाँ पर रहते हैं, तो जैसे कि साइलोस में जहाँ पर अनाज को जमा की जाती है, भंडारित की जाती है, तो गर्मी के कारण गर्म जब बंद जाती है तो वहाँ पर ये आपको ग्रीव होते हैं। तो साइलोस में, कॉर्न मिल्स में ये सब एक्टिनोमाइसिटीज पाई जाती है। इसके कारण एलर्जिक डिजीज़ काफ़ी ज़्यादा होती है आपको, है ना। तो एलर्जिक, एक्स्ट्रा एलर्जिक डिसऑर्डर देखी जाती है हमारे रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट के बाहर, अल्वियोलस के बाहर। रिकेट्सिया जो है, रिकेट्सिया रिकेट्सिया के कारण माउंटेन पर आपको जो भी व्यक्ति जाते हैं तो हाई माउंटेन पर आपको रॉकी माउंटेन आपको स्पॉटेड फीवर एक होती है, रॉकी माउंटेन स्पॉटेड फीवर, तो आर एम एस एफ वो उसकी हम लोग कहते हैं टिक बॉर्न डिजीज़ कहते हैं, tick borne human disease, okay. तो ये कम ही आपको न्यूट्रिएंट्स में क्या करते हैं, अपने जनरेशन को काफ़ी इन्वाइट करते हैं, काफ़ी आपको दूर तक लेकर के जाते हैं। तो रिकेट्सिया का ये है, ये भी आपको ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है, ये अल्फा प्रोटोबैक्टीरिया में इसको क्लासीफाई किया गया है, ओके। तो रिकेट्सिया रिकेट्सिया इसका पूरा एक्चुअली जेनरिक और स्पेसिफिक नेम है। क्लेमेडिया, इससे सेक्सुअल डिसऑर्डर भी होता है, क्लेमेडिया ट्रैकोमैटिस, ओके। ये क्या होता है, सेक्सुअल इंटर रिलेशनशिप के कारण फैलती है, ये भी आपको ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है, ओके। और ज़्यादा अगर साइनोबैक्टीरिया के बारे में जाननी है, वेल डिस्क्रिप्शन माइकोप्लाज्मा के बारे में, आर्किबैक्टीरिया के बारे में, तो आप हमारे चैनल पे जाइए और वहाँ पर अच्छी तरीके से आप स्टडी कीजिए, ओके। और बाकी मैंने कुछ कुछ बताया है यहाँ पे। जनरली हम लोग आगे देखेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ you bacteria, किस तरीके से मतलब कि बैक्टीरिया ये कितने आपको टाइप होते हैं, बड़े बैक्टीरिया क्या होते हैं, छोटे बैक्टीरिया क्या होते हैं, लार्जर बैक्टीरिया क्या होते हैं, लाइफ प्रोसेस देखेंगे, ऑब्लिगेट एरोब क्या होते हैं, ऑब्लिगेट एनारोब क्या होते हैं, फैकल्टेटिव एरोब, फैकल्टेटिव एनारोब, है ना, और न्यूट्रिशंस के बारे में पढ़ेंगे और रिप्रोडक्शंस की भी चर्चा करेंगे। तो हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, और साथ ही साथ अगर नए व्यूअर्स हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.